श्रोते हो नमस्कार, श्रोते हो वर्तमाना मदे COVID-19 या आजार अचा संधरबाद आपन जानोना होत और ये प्रकार ची भीती सुद्धापल्या मना मदे बसले लिया है आज आपन यास अनुशंगाना चर्चा करना रहोत ते मन्जी COVID-19 याची तपाश्मी प्रक्रिया आए, ही कशा प्रकार आए, प्रामुख्यान याची लक्षण का आया है आणि साधारन पने आपन कालजी कुंट्या प्रकार ची घेतली तर यापसों दूर रहो शक्तू, या संधरबाद आपन जानोंगे विया आणि या संधरबाद आपलेशी सम्वाद साधत आए, पैतोलोजिस्ट डॉक्टर सै निमाले मेडम नमस्कार मेडम, कोवीड नाइंटीन हा आजार अलिकल्चा काला मदे मुठ़ा प्रमनात आहे आणि लुकायां चा मना मदे प्रकारत सम्वरमाणी भीतेशे दोनी गुस्ति आहे लक्ट सै तर या आजाराचा संधरबाद आपन काय संगल सजसा अपलेला ता पूरुण जग भरा मदे कोवीड नाइंटीन हा था हिमान गलतो है खरतर हा अजार या पूर्वी सुदह होन गेला है आणि कोवीड नाइंटीन मंजे स कोरोना वाइरस डिसीज हा एक प्रकार सा नवीन स्ट्रेन है करोना गटातला सा नवीन स्ट्रेन आहै या पूर्वी सार्स आणि मर्स अशे 2-1 गटा मधले आजार होन गेले सार्स मंजे सिवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम हा दोन हजार दोन मधे चायना मधे जाला आणि तो जगभर पसरला त्यानां तो 2012 मधे मर्स मझे मीडियल इस्ट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम हा 2012 मद्धे दक्षिन कोरिया मदे जाला आणि तो जगभर पसरला परन्तो आता है चा नवीन स्ट्रेन मंझे स सार्स कोवी टू मंझे कायत वर्जन टू हा नवीन स्ट्रेन आलेला है आणि तो तैसा प्रथम लागन ही चायना मदे जाली आणि ही पूर्ण जगभरात पसरली आए आणि यह आजार आला पन कोवीड मंझे स करोना वाइरस नाइन्टीन अहाजार मंटू प्रामुख्यानी वैशिश्ट आशी आए कि सार्स आणि मर्स यह पसरत नो ते परंदू देन सा मृत्युधर खूब होता सार्स मादे साधारन दाहा टक्के लोग मरोत होते तर मर्स मादे 27 टके परेंत गिले होते परन्तु करोना वाइरस हाँ खुब पटापट पसरत हो है, खुब प्रमाणा मदे केसे जिसोने तर्मता देजा मृत्यु दर्जवा है तो फक्तर 3.4 टक्के उड़ा चाहिए याची प्रामुखण लक्षन का आया है सर् 5.4 टक्के लोकान मदे अगदी mild symptoms माज़े स्वशना संबंधित जी आजा रस्ता जासे के ताप ये तो, कोरडा खुकला ये तो आणी दम लगतो 5.4 टक्के लोकान मदे है mild symptoms जिसोने तर्म अपन अपर respiratory syndrome मंटो आणी 15 टक्के लोकान मदे हा दम लगने ताप ये ने है पाल्स ते साथ दिवसा पिक्षा अधिक ज़र ताप रहेला तर तला लोर रेस्पिरिटेड राइक इंफेक्षन होता आता ही 15 टक्के लोक कोण आहे तर जाना अधि पसुन का ही स्वसन संबंदित आजार आहे किवा diabetes आहे, hypertension आहे, जा पेशन्ट चा ओर्गन ट्रांस्प्लांट जालेला हे किवा ज़र पेशन्ट कैंसर है आणि तालना किमोधेरिपी चालोया अशार लोकान ना मतरहा 15 टक्के गंभीर स्वरुपाची लक्षन दिसुने तर पहिले तीन ते पार्च दिवस ही जी लक्षन अस्ता जासा ताप येने घसा खोखोने ठकवा वाटने तर लगे चास धावपल न करता डोक्तर आंशी मातर नकिस तुमी चर्चा केली पाई जाए परन्तु लगे चास टेस्ट करून घ्यो नका करण की पहिला दोन ते तीन दिवसा मदे करोना रिलेटेड जा टेस्ट आहे तर न अगे उद्वसा में एक पाउपल नटा शराल में डिलेटेड जातला नहीं तो इनफेक्ट करतो आणि तो स्तराओ गेतले या नंतरस ये तपशनी केली जाए रगता मदे ये तपशनी केली जात नहीं अंपंदरा ते वीज़ दिवसा परेंता ये या एंटिबोडिस तयार प्रत्यक व्यक्ति ची करने अवश्यक आए तसे जे घेल्थ वरकर्स आए जे कंटिनेसली या कोवीड पेशेंट्स चा सानित देतेता है किवा जे हस्पिटल मधे जे अड्मिट पेशेंट्स आए तेनना अक्यूट रेस्पिरेटरी रिसीजे जाले जना न्यूमोनिय आए तेनची टेस्ट करना अवश्यक आए मतर सर्वसामान्य पेशेंटला जर सर्दी जाली आणी घसा खोखोते आणी एक ते दोनस दिवस जाल तर धावपल ना करता टेस्ट मतर करू नका पर्ण डॉक्टर अंचा सानिध्यात रहा जेने करून तुम्हाला तेचे पासते साथ दिवसान अंतर नकीजस तुम्हाला ते सांगितला जयल कि टेस्ट करना अवश्यक हाए कि ने अधा मांके इग्वा कि आपना तो उलेक केला सर्दी या संदर बातला तर बरेद्धा लोकान आशी सवय आसते कि सर्दी जाली ता पन फार्मसी में गोल्या घ्योंगी तो तर या किती घातक हो शकता तो या नकीज घातक है तकोंट अही डॉक्टर अंचा सल्लेश भाई करण अपली जर इम्मुनिटी चांगली असेल तर अपलेला तरा सोनर नहीं कता ची ते सर्दी कोरोना ची सुधा असु शकते करण की लक्षण खूब वेरियेशन साहे त खूब वेगवग्ड़ा पद्धती ची लक्षण दिसते काही पेशन मदे तर लक्षण सुधा नाई करने आप अपली साधर कीमा अपली भांडी सुधा धून वेगड़ा करने है फार अवश्रेकान की कम्यूनिटी स्प्रेडा असास होतो एका वेक्ति करण उन साधरां आट ते दहा लोग काना इंफेक्शन हो शकता यह शें मदे मानम तीन ते चार काई काय प्रकण सहापन अपलेला तपाशन केलेल दिसततर या मक्य भूमी का का है तीन ते पाल्स दिवसा परेंत तो टेस्ट होत नहीं, तेशा मोझे पहला जर टेस्ट निगेटिव आली, आनि जर पेशन्ट हाई रिस्क है, पेशन्ट ला कंटिनेसली हाई ग्रेड फीवर आहे, दर्म लगतो आहे, ओला खोकला सुरुज भालेला है, टेस्ट निगेटिव तो दूसरी टेस्ट यास पद्धती नि आरेंटी-PCR करावी लगते, तो आन्तर पाल्स दिवसान नि करावी लगते, दहवय दिवसी करावी लगते, और चौदयवय दिवसी करावी लगते, करण की बरेज बड़ा इंक्युवेशन पिरेड वेरियेशन्स होता, तो वाइर तो पेशेंट ला डिश्चाज करने आदी, समझा, खुब हाई रिस्क पेशेंट आहे, इंटरनेशनल ट्राइवलर आहे, आणि तैची जर टेस्ट निगेटिव आली, तो तैला आपन कारंटाइन करतो, आणि तैची टेस्ट परत पास दिवसान नि केली जाते, जर निगे निगेटिव रिपोर्ट्स निगेटिव आले, तो आपन तैला सेफ डिश्चाज देऊ शकतो, अपले कले मेडम हाईजीन चा संदर बाद, परस अध्यान है मना कि वाम त्या कले आपन दूरलक्षे करतो, तो आज आज आर अचा परिसित घातक हो शकतो, तो करन कि हाँ सर र प्रतेक वे सैनिटाइजिशन करने हैं फार अवशक है, हाथ सवच्छ धुने, बाहर उनालयन अन्तर, प्रतेक जाओड़या काई वस्टो आपन बाहर गिवन जातो, तो ते प्रतेक अला सैनिटाइज करना अवशक है, नहीं कि वक्ता आपन हाथ कदी कधी सवच्छ करनगे तो पंटे चुकीचा है, जर जाक है वस्तु आपन कैरी करतो, त्या सुधा सैनिटाइज करना वारम वार करना अवश्यक है, आणि उष्णते मदे आसा मन्टाग की तो वाइरस जगत नहीं, टिकत नहीं, यह खरतार बरोबर योग्य नहीं, अजु नहीं आचा, है वरती संश दन सुरुआ है, आणि सैनिटाइजेशन करना अप्रतिक वस्तु आपना अवश्यक नहीं, अपरे लग्षाद ग्याद में, आणि अत्ती अलकोहौल वापरना ही घातक है, साधर अटा हाँ 20 सेकंद है, सफिशेंट आस्ता सैनिटाइजेशन करना, साबन वापरला 30 साल तो अग्दी अलकोहौल वापरना कहीं अवश्यक नहीं, बर्यास्टिक आणि रिमोट एरियाज मदे ता सैनिटाइजेशन मैथिस नहीं एतलो काना, त्या मोले अग्दी स्वच्छ साबनानी हाथ दूतले तरी पूरे सा है, सारवजनीक जीवना मदे वावरत अस्तान आपन य तरांची कारजी गेना अवश्यक है, कान अपली रोग प्रतिकार शक्ती जर सांगली असेल, तर अपन त्या आजार आतून बाहर बढ़तो, परन्तु हाज आजार अपले शरीरात केरियर मणून रातो, आणि जेमा अपन समाजात वावरतो, तेमा अपन इतर समाजाला अवश्यक है, कारण की पहिल्या दोन स्टेज गातक नसतात, मतरत तिसरा स्टेज आए, कम्यूनिटी डीसीज, अपले श मोले पुरुन समाजा मदे पसरा दसतू. आज आज आरा अपन आणकी काया संगली? सर आता एक नवीनाज टेस्ट बर्याज मध्यमानवर्थी प्रसारित होते हैं कि आंटीबोडी टेस्ट करने तेना रहे, पास मिंटा टेस्ट होना रहे, तर यहां मदे बर्याज लोका ना बरेज प्रशन पढ़ले असतील, तर ही आंटीबोडी टेस्ट ज्या है ही IgM ची IgM टेस्ट मंजेज की आजार जाल्या नंतर ही आंटीबोडी स्यार होताद, तैचा अर्थासा न असतो की पेशेंट ला खुब सिवियर डीसीज आहे, तैचा अर्थासा ही असु शक्तो की पेशेंट ला हाँ आजार होन गेला हे, पेशेंट इस नाव इम्यून टुद टीसीज तैचा मोडे घबरून जाएचे कही कारण ने, फक्त मास्स्क्रीनिंग साथी हैचा फारस उपयोकुतो करन ही पाच मिंटा धोनारी टेस्ट आहे, जिते आर्थी पीसीर ला साधरन एक दिवस जातो, आणी खुब प्रमाना वरती यहा टेस्ट करना अर्थि मास्सक्रीनिंग साथी IGM टेस्ट नकिस थोड़ा जिवसा मदे शुरू हना रहे, परंतु थी कनफर्मेटिरी टेस्ट नस्ट ना रहे, जिचा मदे अपने उड़ास विचार करू शक्तो कि ज़ार IGM पॉजिटिव आली पेशेंट हाई रिस्क कसेल, तर पुढ़े आपन त RTPCR करना रहोत, ती पॉजिटिव आली तर ती कनफर्मेटि रहना रहे, परंतु कही होट्सपोट्स आता डिकलियर जाले ले आहे, जिची कि मुंबई पुनी, तर अशाट इकारी मास्सक्रीनिंग करता IGM टेस्ट आपन करना रहोत, ती पॉजिटिव आली पेशेंट नकिस COVID-DC जशना रहे, आणी कनफर्मेशन RTPCR निकरना रहोते। ज़िची कि मुंबई पेशेंट नकिस आता डिकलियर पेशेंट नकिस आता डिकलियर पेशेंट नकिस आता रहोते। स्वताची काल जी घेत ली तर निशीता सापने चौरती विजेंट बड़ावू शक्तो। ज़िची सम्वाज सदला त्या बंदला आभार नमस्कार। शोते हो नमस्कार। शोते हो। झाल झाल शक्तो।